विकास के नाम पर जो बबाल मचाया जा रहा है उससे इस पवित्र भूमी के अस्तित और आदर्स के बिलोप का मार्गी प्रसस्त हो रहा है। शासन तंत्र का यदायत है कि तीर्थ को भोगस थली का रूप प्रदार न करें सुरा सुंदरी का क्यंद्र न बनावे। हम विकास के पक्षदर हैं परंतु तीर्थों के अस्तित और आदर्स विकास के नाम पर बिलुक्त हो जाएं इसके पक्षदर नहीं हैं। शासन तंत्र ने परंपरा प्राप्त मठों को मार्ग के प्रसस्त करने के नाम पर तोड़ दिया। देवी देवता के स्थान भी विलुक्त कर दिये गए और यह क्रम चल ही रहा है। एसी स्थिती में शासन तंद्य न सोचे कि उसे लोकमत का बल प्राप्त है। लोकमत कभी भी विप्रीत हो सकता है। पुरिशा की जनता ने आस्था पूरवक जिस राजने तिक दल को शासन करने का अवसर वर्सों से प्रदान किया है। पुरिशा की जनता को भी मैं कहना चाहता हूँ कि विकास के नाम पर पुरिशा की राजदानी धार्मिक दिश्टी से जो पूरी है। उसके आदर्सों को विक्रित अविलुप्त करने का प्रयास किया जा रहा है। प्रदानी बाल प्रदानी प्रदानी जनता की जनता है।